जो ब्राम्हण भारती जनता पार्टी को वोट नहीं देते वो गद्दार है क्या जैचंद की अवलाद है क्या मुसल्मान की अवलाद है क्या जो पिछडे समाज के लोग भारती जनता पार्टी को वोट नहीं देते वो गद्दार है क्या जो छत्रिय भारती जनता पार्टी क को वोट नहीं देते वो गद्दार है जैचंद की अवलाद है मुसल्मान की अवलाद है क्या मैं पूछना चाहता हूं मोदी जी आपसे मैं पूछना चाहता हूं गद्दार कौन है क्या बच्चों को हमारे बच्चों को नमत रोटी खिलाने वाले वो गद्दार नहीं है संघ्यान ले और ऐसे व्यक्ति को चुनाओं लड़ने से प्रतिबंदित करें और आगणी नरेंद्र मोदी जी से आगणी जीपि नड़ा जी और अगणी मुख्यमंत्री आदित नाज जी से इसका स्पस्टी करन मांगे ऐसे व्यक्ति को उन्हें टिकट क्यों दिया और अब तक उन पे कारवाई क्यों नहीं की सभी पत्रकार बंदूओं को नमश्कार आज मैं अपने घर पर सुल्तानपूर में हूँ और कल राज से एक बयान सुनकर पीडित हूँ दुखी हूँ देश के करोणों हिंदूओं को भारती जनता पार्टी का विधायक खुले आम गाली दे रहा है जैचंद की अवलाद कह रहा है देश के करोणों हिंदूओं को गद्दार कह रहा है हराम और आगे का सब्द मैं बोल नहीं सकता आपके चैनल पर ऐसी भासा से प्रयोग कर रहा है जैचंद की अवलाद कह रहा है मुसल्मान की अवलाद कह रहा है मैं पूछना चाहता हूँ भारती जनता पार्टी के लोगों से मैं पूछना चाहता हूँ आदिरनी नरेंद्र मोदी जी से योगी आदित नाज जी से जेपी नड़ा जी से क्या जो दलित समाज के लोग भारती जनता पार्टी को वोट नहीं देते वो गद्दार है क्या जो पिछडे समाज के लोग भारती जनता पार्टी को वोट नहीं देते वो गद्दार है क्या जो ब्राम्हन भारती जनता पार्टी को वोट नहीं देते वो गद्दार है क्या जैचंद की अवलाद है क्या मुसल्मान की अवलाद है क्या जो छत्रिय भारती जंता पार्टी को वोट नहीं देते वो मुसल्मान की अवलाद है वो जैचंद की अवलाद है वो गदार है क्या जो वैस्य बीजेपी को वोट नहीं देते वो गदार है जैचंद की अवला हैं मुसलमान की अफ्लाद है क्या या मैं पूछना चाहता हूं ओधित्नाजी आपसे selfies कि मैं पूछना चाहता हूं जैपी नड़ा जी आपसे है आपका यह विधायत没 इस प्रकार के बयान अंदेरा और अब तक आप खामोस हैं करोणों हिंदूओं के अपमान पर देश के करोणों हिंदूओं को गाली दी जा रही है और आप सारे लोग खामोस है ऐसे कैसे हो सकता है अगर हमने बीजेपी को वोट नहीं दिया तो हम अपने माबाप की नाजाय जवलाद होगे भारत का संबिधान बाबा साहद डॉक्टर भीमराव अमबेटकर के द्वारा रचित संबिधान हमें अपने मरजी से वोट देने का अधिकार देता है देश का निर्वाचन आयोग हमें अपने मर्जी से वोट देने का अधिकार देता है भारती जनता पाटी को जो वोट नहीं देगा वो जैचंद की अवलाद हो जाएगा वो मुसल्मान की अवलाद हो जाएगा वो गद्दार हो जाएगा और आगे का शब्द तो बोली नहीं सकता मैं हराम हराम इस प्रकार की भासा बोली जा रही है भारती जर्ता पार्टी के लोग ऐसी भासा बोल रहे है मैं भारत के निर्वाचन आयोग से हाँ जोड़कर प्राक्ता करना चाहता हूँ आपने उत्तर प्रदेश के मतदाताओं को स्वतंत्र निस्पक्ष चुनाओ कराने का भरोसा दिया है और स्वतंत्र और निस्पक्ष चुनाओ का मतलब है कि कोई भी मतदाता अपनी मर्जी से किसी भी पार्टी को वोट दे सकता है बड़ी संख्या में ऐसे लोग हैं जो भारती जन्ता पार्टी के खिलाफ वोर्ट देते हैं और वो हिंदू हैं डलित समुदाय से आते हैं पिछडे समुदाय से आते हैं ब्राम्मन समुदाय से आते हैं छत्री समुदाय से आते हैं वैस समुदाय से आते हैं सवर्ण वर्ग से आते हैं वो सब गदार है वो मुसल्मान की अवलाद है वो जैचंद की अवलाद है क्या इस प्रकार की भासा बोली जाएगी मैं कहना चाहता हूँ आदित नाजी गदार वो लोग होते हैं जो बच्चों को नमक रोटी खिलाने का काम करते हैं सरकारी स्कूलों में नमक रोटी खिलाने वाले गदार होते हैं अस्पताल का पैसा खाने वाले गदार होते हैं देश की संपत्ती बेचने वाले गदार होते हैं वो लोग गदार होते हैं जो करोना की महामारी में भ्रस्ट अचार करते हैं वो लोग गद्डार होते हैं वो जैचंद की अवलाद होते हैं जो प्रवुसरी राम के मंदिर के निर्मान में चंदा चोरी करने का काम करते हैं इसलिए मैंने भारत के मुख चुनाव आयुक्त को ये पत्र लिखा है और देश के करोनों हिंदूों को गाली दिये जाने के खिलाफ मोदी जी जेपी नड़्डा जी और आधित नाज जी से अस्पस्टी करन मांगा जाए भारती जनता पार्टी के उस विधायक रागवेंद सिंग को चुनाव लड़ने से प्रतिबंधित किया जाए इसको लेकर मैंने ये पत्र लिखा है और मैं पूछना चाहता हूं फिर से एक बार देश के प्रधान मंतरी आधनी नरेंद्र मोदी जी से उत्तर प्रदेश के मुख्य मंतरी आधनी आधित तुनाज जी से कि आप क मैं निवेदन कर रहा हूँ आप से आप बताइए क्या जो बीजेपी को वोट नहीं देगा वो गद्दार है क्या वो जैचंद की आउलाद है क्या वो मुसल्मान की आउलाद है क्या क्या वो हराम आगे का शब्द फिर कह रहा हूँ नहीं बोल सकता ऐसी गालिया दे रहे हैं आपके लोग देश के करूणों हिंदूओं का आप मान कर रहे है अरे हम अपने माबाप की आउलाद है और हम भारती जनता पार्टी को वोट नहीं देते एक नहीं एक हजार बार इ अपनी मा का अउलाद हूँ और मुझे फक्र है इस बात का कि मैं अपनी माबाप की आउलाद हूँ लेकिन भारती जनता पार्टी को वोट नहीं देता ऐसे बहुत सारे छत्री हैं ब्रामन हैं वो खुशी दूबे की मा अगर वो बीजेपी को वोट नहीं दे रही है तो वो प्रभात मिश्रा जिसका फरजी इंकाउंटर आपकी सरकार ने करा दिया उनके घर के लोग अगर बीजेपी को वोट नहीं दे रहे तो वो गदार है वो ब्रामन समुदाए के लोग जिनके उपर आपकी सरकार ने अत्याचार किया वो नौजमान जो लाचियों से पीचे ग हैं तो क्या वो गदार है जैचंद की अवलाद है मुसल्मान की अवलाद है मैं पूछना चाहता हूं आदित नाजी से और मोदी जी से और उत्तर प्रदेश के सभी हिंदू मतदाताओं से यह अपील करना चाहता हूं इस गाली को इस अपमान को अपने वोट की ताकत से ख्रहा हूं झाल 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 झाल